हेलो नमस्कार, मैं हूँ Girish Wankhede और आप मुझे देख और सुन रहे हैं Ep.Log Media के इस पॉडकास्ट शो में, जिसका नाम है spot the content with Girish Wankhede. इस शो में मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन से टाइटल्स है OTT platforms पर जो आपने देखने चाहिए। इस वीक मैं आपको बताने जा रहा हूँ मैं पाँच ऐसे टाइटल्स जो आप OTT platforms पर मिस नहीं कर सकते। इन टाइटल्स में पाँचवें नंबर पर है म्यूज़िक बाय जॉन विलियम्स। ये एक अमेरिकन डॉक्यूमेंट्री फीचर फ़िल्म है जो कि स्ट्रीम हो रही है डिज्नी हॉटस्टार पर एक नवंबर 2024 से। इस फ़िल्म में इस दुनिया के महान फ़िल्म कंपोज़र और कंडक्टर जॉन विलियम्स के बारे में बताया गया है, जिसमें वो किस तरीके से अपने ऑर्केस्ट्रा के लिए काम करते हैं, किस तरीके से वो म्यूज़िक को कंपोज करते हैं और किस तरीके से उनका म्यूज़िक पूरी दुनिया में लोकप्रिय होता रहा है, इसके ऊपर ये बड़ी डिटेल्ड डॉक्यूमेंट्री है। अब जॉन विलियम्स की अगर बात करें तो उन्होंने ई टी एक्स्ट्रा टेरिस्ट्रियल जैसी ज़बरदस्त फ़िल्म को म्यूज़िक दिया था। उसके अलावा स्टार वॉर्स को इनका म्यूज़िक है, इंडियाना जोन्स की सारी सीरीज़, यानी कि Indiana Jones and the Last Crusade, Indiana Jones and the Temple of Doom, Indiana Jones and the Raiders of the Lost Ark, ये सारी फ़िल्मों पे इनका म्यूज़िक है। तो आपको याद होगा कि किस तरीके से बैकग्राउंड स्कोर इनका इतना प्रभावशाली है। तो ये डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म उन सारे लोगों के लिए जो म्यूज़िक में विश्वास रखते हैं। चौथा टाइटल है द क्राउन, जो कि American historical drama web series है और ये स्ट्रीम हो रही है अपने छठे आखिरी सीज़न के साथ 6 नवंबर 2024 से नेटफ्लिक्स पर। ये सीरीज़ काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि इसमें वो राजसी थाट और वो सारे की सारी राजसी लाइफ, उसके अलावा प्रिंस और फिर क्वीन एलिजाबेथ टू की कोरोनेशन से लेकर उसकी लाइफ स्टाइल को दर्शाया गया है। मतलब इस सीरीज़ की कहानी शुरू होती है 1947 से, पहले पार्ट में 1955 तक, उसके बाद वो पार्ट्स आगे बढ़ते जाते हैं और इसमें जो ग्रैंड्योर है और उसके बाद जो कैरेक्टराइजेशन है और उस वक्त वो जो प्रिंसली या वो जो किंग का जो सर्कल है और सारा का सारा वो जो स्नॉबिश एटमॉस्फेयर है ब्रिटिश राजघराने का, उसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से पोर्ट्रे करती है सीरीज़। और इस सीरीज़ से पहले एक वेब सीरीज़ आई थी 2006 में द क्वीन, उससे लूजली इंस्पायर्ड है ये। साथ ही साथ इसकी कुछ इंस्पिरेशन हम द ऑडियंस से भी देख सकते हैं जो कि 2013 में आई थी। इस सीरीज़ में छः दशकों की जर्नी है और इसको क्रिएट किया है पीटर मॉर्गन ने और सारे ही सीजन्स इसके बड़े ज़बरदस्त है और ये आखिरी सीज़न तो कुछ खास ही है। तीसरे नंबर पर है DISCLAIMER, एक episodic American psychological thriller web series है जो कि हर वीक में एक नए एपिसोड्स के साथ आपके सामने आती है और इसके सात एपिसोड्स आ चुके हैं और ये इस वक्त स्ट्रीम हो रही है एप्पल टीवी प्लस पर। ये इसी नाम के एक नॉवल पर बेस्ड है और इसमें कहानी एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर की है जिसको एक दिन पोस्ट से उसको एक किताब मिलती है, जिस किताब को पढ़कर उसे लगता है कि उसमें उसकी कहानी है और उसके कुछ सीक्रेट्स को रिवील किया गया है और उसके बाद वो दूसरी स्टोरी पैरेलल चल रही है एक एक बूढ़े आदमी की जिसका परिवार में सब कुछ खत्म हो गया है, लेकिन वो मानता है कि ये जो लेडी है डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म मेकर, वो उसके परिवार के सारी हानियों के लिए ज़िम्मेदार है। इसको लिखा और डायरेक्ट किया अल्फांसो क्यूरन ने, जो कि दुनिया के माने हुए मैक्सिकन अमेरिकन डायरेक्टर है, जिन्होंने इससे पहले द रेवनेंट के लिए ऑस्कर जीता था। उसके अलावा रोमा के लिए इन्होंने ऑस्कर जीता था। ये बड़े कमाल के डायरेक्टर है, इन्होंने इसको लिखा भी है, इन्होंने इसको डायरेक्ट किया है। इसके ऑलरेडी सात एपिसोड्स आ चुके हैं और इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है कि इसकी जो स्टारकास्ट है बड़ी ही इंप्रेसिव है। इसमें मेन प्रोटेगनिस्ट के रोल में केट ब्लैंचेट है। उसके अलावा ये जो बूढ़े बुज़ुर्ग बने हुए हैं वो है कैल्विन क्लाइन, और उसके अलावा ये जो केट ब्लैंचेट है उसके हस्बैंड का रोल कर रहे हैं सचा बैरन कोहेन। यानी कि इतनी बड़ी सुपर एंसेबल स्टार कास्ट है और गज़ब की आ, इसकी नरेटिव स्टाइल है। दूसरे नंबर पर है स्ट्रेंज डार्लिंग। ये एक अमेरिकन साइकोलॉजिकल थ्रिलर है जिसमें कैट एंड माउस का गेम है, जिसमें लड़की विक्टिम है और लड़का प्रेडेटर है। फिर बाद में आपको पता चलता है कि एक्चुअली लड़की प्रेडेटर है, लड़का विक्टिम है। लेकिन ये जो गेम है जिसमें एक सीरियल किलर भाग रहा है, भाग रही है और वो बीच में जितने लोगों से मिलती है, मिलता है, उनके खून होते चले जाते हैं। और किस तरीके से इसके अंत में आप एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा के साथ आपको डिस्टर्ब करने वाला क्लाइमैक्स मिलता है, ये इस फिल्म की खासियत है। इसमें मेन लीड एक्ट्रेस है मीला फिट्जराल्ड और इसमें मेन लीड प्रोटैगनिस्ट है काइल गैलनर, और इन दोनों ने जो परफॉर्मेंस दिए है इस फिल्म में, बड़ी इंटेंस, बड़ी high octane action drama feature film है। ये दोनों के परफॉर्मेंसेस आपको कई साल तक याद रहेंगे। और फिर पहले नंबर पर है वेट्टायन द हंटर। एक Tamil action drama feature film है जो कि हिंदी, तेलुगु, मलयालम में भी रिलीज़ हुई थी और अब ये स्ट्रीम हो रही है अमेज़न प्राइम वीडियो पर 8 नवंबर से। इसमें दो सुपरस्टार्स है जिसमें एक अमिताभ बच्चन है, दूसरे रजनीकांत हैं। इसमें रजनीकांत एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट बने हैं जो कि गलती से एक निर्दोष व्यक्ति को मार देते हैं और किस तरीके से एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जो कि अमिताभ बच्चन रोल प्ले कर रहे हैं वो इनके पीछे पड़ जाते हैं और फिर किस तरीके से अलग-अलग गुत्थियाँ सुलझती हैं। और फिर रजनीकांत का इस फिल्म में वो स्वैग भी है, वो स्टाइल भी है और म्यूज़िक अनिरुद्ध का है जो कि अमेजिंग है। यानी कि ये picture typical pot boiler masala entertainment है। तो ये थे इस वीक के पांच टाइटल्स। अगले वीक में फिर मुलाकात होगी कुछ नए टाइटल्स के लिए। तब तक शबा खैर।